Single line on mobile screen. जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको मेरे मोबाइल फोन की स्क्रीन में सेंटर में एक सिंगल लाइन की प्रॉब्लम देखने को मिल रही होगी। तो यहाँ पर आपको व्हाइट कलर की लाइनिंग की प्रॉब्लम मेरे मोबाइल फोन पर दिख रही होगी। तो वहीं कुछ लोगों की मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर ग्रीन लाइनिंग का इशू आ रहा है, वहीं कुछ लोगों की मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर पिंक कलर की लाइनिंग का इशू आ रहा है। तो मैं आपको बता दूंगा, ऐसे में ना ही ये मेरा मोबाइल फोन कभी नीचे गिरा, ना ही पानी में गिरा, एकदम बढ़िया तरीके से न्यू फोन है। तो ऑटोमेटिक से मेरे मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर सेंटर में कुछ इस टाइप से लाइनिंग का इशू आ रहा है। तो ऐसे में मैं अपने मोबाइल फोन में किसी भी एप्लीकेशन को ओपन करने जाऊं, जैसे कि आप देख रहे हैं आपके सामने यहाँ पर मैं फेसबुक को ओपन करने जाऊं तो फेसबुक को ओपन करने के बाद यहाँ पर रिफ्रेश भी करूंगा तो कंटिन्यू आपको यहाँ पर डिस्प्ले पर लाइनिंग का इशू देखने को मिल रहा होगा। जैसे कि आप देख रहे हैं फेसबुक पर कंटिन्यू लाइनिंग का इशू देखने को मिल रहा होगा। तो जैसे ही यहाँ पर मैं फेसबुक से बैक होने के बाद आप किसी दूसरी एप्लीकेशन को ओपन करूँ, यहाँ पर मैं किसको ओपन कर दूंगा आपके सामने, यहाँ पर मैं यूट्यूब को ओपन कर दूंगा, आपके सामने रिफ्रेश भी कर रहा हूँ तो कंटिन्यू आपको डिस्प्ले पर लाइनिंग का इशू आ रहा है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे होंगे। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा, चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का फोन क्यों ना हो, Samsung, Realme, Oppo, Vivo, Tecno, Infinix, Motorola या वन प्लस का फोन क्यों ना हो, तो अगर आपके मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर भी सिंगल लाइनिंग का इशू आ रहा है तो आज की इस वीडियो में आपको तीन ऐसी सेटिंग बताने वाला हूं, जिन तीन सेटिंग्स को एनेबल करने पर मैं गारंटी के साथ, लाइव प्रूफ के साथ आज की इस वीडियो में आपको आपकी आंखों के सामने लाइव प्रूफ के साथ अपनी सिंगल लाइनिंग प्रॉब्लम को सॉल्व करके बताने वाला हूं। तो तीनों सेटिंग आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का फोन क्यों ना हो, तो सेटिंग यहाँ पर बिल्कुल कॉमन, बिल्कुल सेम रहने वाली है हर मोबाइल फोन के लिए। तो कौन सी वो तीन सेटिंग है, आइए फिर इस वीडियो में जानते हैं। जैसा कि आपने देखा ठीक एक मिनट के अंदर अंदर मैंने अपने मोबाइल फोन में उन तीनों सेटिंग्स को एनेबल करके डिस्प्ले लाइनिंग की प्रॉब्लम को हमेशा हमेशा के लिए सॉल्व कर दिया। अब यहाँ पर आपको मेरे मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर कोई भी सिंगल लाइनिंग का इशू देखने को नहीं मिल रहा होगा। तो यहाँ पर मैं अपने मोबाइल फोन में किसी भी एप्लीकेशन को ओपन करूंगा, आपके सामने गूगल पर कुछ भी सर्च करूंगा, रिमूव बीजी सर्च करूंगा, जैसा कि आप देखें कोई भी आपको सिंगल लाइनिंग का इशू देखने को नहीं मिल रहा होगा। तो जैसे यहाँ पर मैं गूगल से बैक होने के बाद फेसबुक को ओपन करूंगा, रिफ्रेश करूंगा तो कोई भी आपको यहाँ पर लाइनिंग का इशू देखने को नहीं मिल रहा होगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे होंगे तो कोई भी आपको यहाँ पर लाइनिंग का इशू देखने को नहीं मिल रहा होगा। तो जैसे यहाँ पर मैं फेसबुक से बैक होने के बाद आप किसी दूसरी एप्लीकेशन को आपके सामने ओपन करूं, यहाँ पर यूट्यूब को ओपन करूंगा, रिफ्रेश करूंगा तो कोई भी आपको लाइनिंग का इशू देखने को नहीं मिल रहा होगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे होंगे। तो अभी से वीडियोस को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि मोस्ट हेल्पफुल वीडियो आप सभी के लिए होने वाली है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहली सेटिंग करनी होगी, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है, आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद सेटिंग्स को ओपन कर देना होगा। तो जैसे ही आप सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो सेटिंग का कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे फीचर आएंगे, वाईफाई का आ जाएगा, मोबाइल नेटवर्क का आ जाएगा, ब्लूटूथ का आ जाएगा, कनेक्शन एंड शेयरिंग का, वॉलपेपर का, होम स्क्रीन का, डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस का, साउंड एंड वाइब्रेशन का। तो आपको नीचे का ऑप्शन देखने को मिला होगा ऐप्स का आइकन। तो यहाँ पर मुझे ऐप्स का आइकन आ रहा है, हो सकता है आपके मोबाइल फोन में नीचे चल के कहीं पर आ रहा होगा मैनेजमेंट ऐप, ऐप इन्फो या ऐप लिस्ट का आइकन देखने को मिल रहा होगा। तो कहने का मतलब है आपको अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी के सारी ऐप्स को निकाल के लाना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी एप्लीकेशंस को निकालेंगे तो आपके मोबाइल फोन की इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको राइट साइड पर टॉप कॉर्नर पर थ्री डॉट्स होंगे, तो टू डॉट्स, तो आपको इन डॉट्स पर क्लिक करने के बाद शो सिस्टम या शो ऑल ऐप्स का आइकन होगा, तो आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस निकल के आएगा। तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे आपको अपने मोबाइल फोन में नीचे सेटिंग नाम के ऑप्शन को ढूंढ के निकालना है। तो कहाँ गया सेटिंग नाम का ऑप्शन, जैसे ही यहाँ पर मैं स्क्रॉल करूंगा तो कहाँ गया सेटिंग नाम का ऑप्शन। जैसे यहाँ पर मैं हल्का हल्का नीचे की तरफ स्क्रॉल करूंगा आपको अपने मोबाइल फोन में सेटिंग नाम के ऑप्शन को ढूंढ के निकालना है। तो कहाँ गया सेटिंग, आ जा। तो जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ तो अभी आपके सामने सेटिंग नाम का ऑप्शन आ जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं ये आ गया सिक्योरिटी सेंटर के नीचे सेटिंग। तो आपको सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करेंगे तो सेटिंग का कुछ ऐसा डैशबोर्ड निकल के आएगा। तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे फीचर आएंगे, manage notification, permission, data usage, storage usage. तो आपको स्टोरेज यूसेज के आइकन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे बॉटम में क्लियर कैच के आइकन पर क्लिक करने के बाद एक स्टेप बैक करना है। जैसे ही एक स्टेप बैक आएंगे तो अब यहाँ पर आपको टॉप करना पर सेंटर में फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करने के बाद अगेन आपको बॉटम में फोर स्टॉप करना है। तो आप बैक मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। तो ये आ गई सेटिंग नंबर फर्स्ट। अब आपको अपने मोबाइल फोन में दूसरी इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, तो ध्यान से देखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है। आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद दोबारा से सेटिंग्स को ओपन करना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो अगेन सेटिंग का कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आएगा। तो यहाँ पर आपको सेटिंग के टॉप कॉर्नर पर सर्च बार में डायरेक्ट सर्च करना होगा, आर ई एस ई टी, आपको रीसेट लिख के सर्च मार देना होगा। तो यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट नहीं मारना है। तो जैसे ही आप रीसेट लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने छह सात ऑप्शन आएंगे। तो आपको पहला भी नहीं, दूसरा भी नहीं, तीसरा ऑप्शन आ रहा होगा रीसेट ऑल सेटिंग। तो यहाँ पर मुझे रीसेट ऑल सेटिंग आ रहा है। हो सकता है आपके मोबाइल फोन में रीसेट सेटिंग आ रहा हो, तो reset setting, reset all setting एक ही चीज है, आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। आपको तीसरे ऑप्शन रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे अगेन आपके सामने तीन ऑप्शन निकल के आएंगे। तो आपको पहला भी नहीं, दूसरा ऑप्शन रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे आप जो भी आपने अपने मोबाइल फोन में सिक्योरिटी पैटर्न या पिन रखा होगा उसको लगा देना है। तो जैसे ही आप लगा देंगे अगेन आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको बॉटम में रेड कलर में रीसेट सेटिंग पर क्लिक करने के बाद अगेन और एक बार क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे आपके मोबाइल फोन की सेटिंग रीसेट हो रही है। बाकी आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट होगा, आपको बता रहा है system setting have been reset. तो जैसे ही आपकी सिस्टम सेटिंग रीसेट होगी तो आपको यहाँ से बैक आ जाना है मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर। अभी आपके मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर सिंगल लाइनिंग का इशू सॉल्व नहीं होगा। अब आपको अपने मोबाइल फोन में लास्ट एंड फाइनल सेटिंग सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, जिस सेटिंग्स को एनेबल करते ही तुरंत आपके मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर line का इशू जो सॉल्व होने वाला है हमेशा हमेशा के लिए। आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने को जो भी आना अपना बटन इसको लॉन्ग प्रेस करना है। तो जैसे ही लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, पावर ऑफ का, रिस्टार्ट का। दोस्तों यहाँ पर मुझे रिस्टार्ट का आइकन आ रहा है, हो सकता है आपके मोबाइल फोन में रिबूट का आइकन आए, तो रिस्टार्ट और रिबूट जो है एक ही चीज, आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। लास्ट सेटिंग आपको ये करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन को लास्ट पर एटलीस्ट एक बार रिस्टार्ट या रिबूट मार देना है। तो रिस्टार्ट या रिबूट मारने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। डेटा आपके मोबाइल फोन में तब डिलीट होता है जब आप अपने मोबाइल फोन को फॉर्मेट लगाते हैं, अदरवाइज रिस्टार्ट या रिबूट मारने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। तो जैसे ही आप रिस्टार्ट या रिबूट मारने के बाद आपका फोन ओपन होकर जाएगा। ओपन होने के बाद आप देखना आपके मोबाइल फोन को पांच से छह मिनट के अंदर अंदर आपके मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर जो सिंगल लाइनिंग का शो ऑटोमेटिक से रिमूव होना लग जाएगा। तो दोस्तों कुछ इन तीन सेटिंग की मदद से आप जो अपने सिंगल लाइनिंग display problem को हमेशा हमेशा के लिए सॉल्व कर सकते हैं। ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन। वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।